नमस्कार दोस्तो राधे राधे आश्म कलेक्टिप्स में आप सभी दर्शकों का इपार फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों इपार फिर उपस्तित हैं बेहत ही नए और महत्पुन वीशाय के साथ आज किस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि अगर सरीर के इन जगों पर गीरे शिपकिली तो आप होने वाले हैं माला माला जी हाँ दोस्तों आज का वीडियो बेहत महत्पुन होने वाला है इसलिए वीडियो को अंतक जरूर देखें और अगर आप नए हैं अभी तक हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इसी तरह की रोचक और महत्पुन जयान कारिया हम आपके लिए समय से लाते रहेंगे दोस्तों शिपकिली हर किसी के घर में पाई जाती है अकसर लोगों के उपर शिपकिली गिरती है लेकिन क्या आपको पता है कि सकुन सास्तर के नुसार शिपकिली के सरीर पर गिरने से सकुन या अपशुकुन माने जाता है शिपकिली के गिरने से मिर्थी होने या फिर पैस से प्राप्त होने कि संकेत मिलते हैं इतना ही नहीं यदि आपके सरीर पर किसी भी यंग पर शुबकिली गिति है तो हम आपको बता दें कि या इसन क्या पाइदा होगा और नुकसान होने कि प्रिवार या मित्र जगडाएं बिल्कुल संभव है और अलग होते दिखे तो किसी प्रिय जन से बिचुडने का दुख सहन करना पड़ सकता है। दिन में भोजन करते समय या दे चिपकेली की आवास सनाई दे तो सिग्र ही कोई सुप शवशार की प्राप्ति दुख हो सकती है। या कोई सुप फल प्राप्त होने की संभावना हो सकती है। हाला कि ये घटना बहुत कम होती है क्योंकि चिपकेली अधिकान से रात के समय ही बोलती है। अगर यही चिपकेली किसी के माथे पर गिर जाती है तो ये बहुत ही सुप संकित हो सकता है। इसके अलावा संपति मिलने की संभावना भी बहुत अधिक बढ़ जाती है। अगर छिपकिली आपके बालों में गिरती है इसका यह संकीत होता है कि आप स्वास समंधी कोई परशानी में गिरने वाले हैं चिपकिली यदि दाहिने कान पर गिरती है तो आभूशन की प्राप्ती हो सकती है जबकि माय कान पर चिपकिली का गिरने पर आयू में प्रीधी होती है यदि घर या बाहर नाप पर गिरती है तो चिपकिली तो जल्द ही भागयोदे होने की शमाला होती है चहरे पर चिपकिल दाएने कंधे पर गिरती है तो विजय की प्राप्ति होती है जबकि बाएं कंधे पर शिपकिली गिरे तो नए शत्रू बनते हैं वहीं अगर शिपकिली पेट पर गिरे तो आभुशिन की प्राप्ति होती है दाएं पेर या दाएं एड़ी पर चिपकली गिरना यानि यात्रा से लाव मिलता है बाएं पर या बाएं एड़ी पर चिपकली गिरने से बीमारी या घर में कलग होगी दुख्स मिलेगा दाएं पैर के तलबे पर शिपकली गिरने का मतलब एश्वार एकी प्राप्ती होती है वही बाएं पैर के तलबे पर शिपकली गिरने का मतलब वेपार में आनी होगी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने जाना शिपकली गिरने से सम्मंदित महत्पून संकेत आशा करते हूँ आज की वीडियो आपको महत्पून लगी हो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक अवश्य कर दें और अगर आप नए हैं अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इसी तरह की रोचक और महत्पून जानकारिया हम आपके लिए समय से लाते रहेंगे धन्यवाद दोस्तों राधे राधे